नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। जानकारी विशेष है, हमारे पितरों के लिए है, हमारे अपनों के लिए है। जैसा कि आप लोग को पता है कि 2019, 2020 और अब 2021, पिछले दो वर्षों से लगातार यह तीसरा वर्ष है जब हम गया जी में जाकर के पिंडदान करवा रहे हैं। न केवल अपने पितरों के लिए बल्कि उन समस्त पितरों के लिए जिनके संतान, जिनके वंशज, जिनके वंश जानकारी के अभाव में अब तक पिंडदान नहीं किए, अपने पितरों को मोक्ष नहीं दिला पाए, लिहाजा उनके कुंडली में, उनके बच्चों की कुंडली में पीढ़ी दर पीढ़ी पितृश्राप, पितृ ऋण चलता चला आ रहा है। एक मौका है 16 दिन 365 दिनों में जब हमारे पितर पृथ्वी लोक की तरफ बड़ी ललचाई दृष्टि से देखते हैं, सोचते हैं कि जो जिनको उन्होंने पैदा करके और तिल तिल करके पाल के इस योग्य बनाया है, उनसे हमको क्या प्राप्त होगा, वो हमें किस तरह से तृप्त करेंगे। हमारा तो न जाने किस जन्म का पुण्य है कि अपने पितरों को भी और अपने साथ पिछले दो वर्ष से सैकड़ों और पितरों को तारने का अवसर मिल रहा है। शायद इस हाथ से कुछ बहुत बड़ा प्रकृति ने सोचा हो कि ज़्यादा सा आशीर्वाद दिलवाकर कुछ बहुत बड़ा करवाना है, तो वो शक्ति कहाँ से मिलती है? वो शक्ति निस्संदेह हमारे पितरों से मिलती है, हमारे उन पूर्वजों से मिलती है जिनका रक्त हमारे शरीर में प्रवाहित होता है, उनका अंश जुड़ा है। वो चुंबकीय शक्तियां होती हैं, वो इस सृष्टि में जो विचरण करती हुई शक्ति है वो जानती है। अगर हमारे शरीर से 100-200 लोगों के पितरों का तर्पण होता है, उनका मार्जन होता है, उनका मुक्ति होता है, उनका पिंडदान होता है, तो मैं अपने आप को भाग्यशाली मानता हूं। एक वहम लोगों के मन में होता है कि माँ जीवित है तो कैसे करें, पिता जीवित, मतलब दोनों में से एक जीवित है तो पितृ ऋण शांति का वो प्रयास नहीं करते कि दोनों मरेंगे तो करेंगे। ये महामूर्खता है, ये महामूर्खता है। यह लोकाचार में रैंडमली आ गया, बाय डिफॉल्ट आ गया। क्या होता था कि पहले का समय जो था ना, वो इतना सहज नहीं था, इतना आसान नहीं था, इतना साधन सुलभ नहीं था, बड़ा कठिन हुआ करता था उस दौरान यात्रा करना।
पैदल, बैलगाड़ी, घोड़ा गाड़ी, खच्चर गाड़ी, इस तरह की संभावना, सड़कें नहीं होती थी। तो जितने लोग पिंडदान या ऐसे जगहों के लिए जाते थे वो वापस नहीं आते थे। इसलिए हमने देखा परंपरा की गांव में जब अक्षत छींटते हैं, चावल हर घर में फेंकते हैं, उसके बाद सब जगह से अंश लेते हैं। वो परंपराएं कितनी समृद्ध थीं, कितनी सहयोगात्मक थीं, वो उफ कोई सोच नहीं सकता है। हर जगह हर घर से पैसे मिलते हैं। आज भी कोई गया ठाकुर द्वारा gya ji और जो जाते हैं कलकत्ता में गंगा सागर, हर हर घर से पैसा मिलता था। कितना सहयोग करते थे लोग। आज हर कोई सक्षम है, उस योग्य है। तो कहने का तात्पर्य है कि आप माता पिता जीवित है तो भी अपने दादा का करिए, परदादा का करिए, उनका तो करिए, किसी का तो आशीर्वाद आप लीजिए। इंतजार किसका करते हैं? किसका इंतजार है कि हमारे बाप माँ बाप मरे तब जाए? माँ बाप मरे क्यों मनाएंगे? हम तो कहेंगे कि हमारे सौ साल की उम्र तक माँ बाप जिंदा रहे, वो ढाई सौ साल दो सौ साल तक जिए, क्यों मरने का मनाएं? हम अपने दादा परदादा का करके नहीं आ सकते, हम अपने पिता का पितामह का अधूरा कार्य पूरा करके नहीं आ सकते। अपराध हो जाएगा क्या? बिल्कुल नहीं। हमारे भी माता पिता दोनों जीवित हैं, प्रभु परमात्मा हमारे माता पिता को मेरी उम्र लगाए, मैं फिर भी पिंडदान हर वर्ष की भांति करता रहूंगा और करना चाहिए। मॉल में जा करके दस हजार का कपड़ा खरीद करके, ढाई लाख की घड़ी पहन करके, डेढ़ लाख का मोबाइल लेकर के हम सोचते हैं कि हम सब कुछ कर लिए, लेकिन निरापद है ये, ये महागरीबी है। जब तक आपके पितरों का आशीर्वाद, ये भाग्येश धनेश उत्तम द्वादशेश की दशा अंतर्दशा में आपको ये सारे भौतिक सुख मिल जाते हैं, लेकिन जब उसकी लाठी पड़ती है, जो हमारे पितर कहलाते हैं, तो पानी नहीं मिलता, याद रखिएगा। तो अवसर आपके पास बहुत बड़ा है। ये हमारा एक अंतिम आग्रह है आज जो हमें कार्यक्रम लेकर के आए हैं अपने पितरों के लिए, हमारे पितरों के लिए ये बहुत बड़ा मौका है। 15 सितंबर इसकी लास्ट डेट है। अब इसके बाद रजिस्ट्रेशन की क्रिया हम बंद कर देंगे। रीज़न क्या है कि वहाँ पर कमरे उपलब्ध नहीं हो पाएंगे क्योंकि लाखों आते हैं, लेकिन उन लाखों में आपका नाम है कि नहीं, ये आपका प्रारब्ध, आपका भाग्य बताएगा। तीनों शक्तियों की आवश्यकता होती है ऐसे दिव्य अनुष्ठान में हिस्सा लेने के लिए। पहली शक्ति शारीरिक, आपका शरीर सक्षम होगा तो आप सक्षम हैं, आ सकते हैं सशरीर। दूसरी शक्ति मानसिक शक्ति, आपके मन में आएगा तभी तो आएंगे। शरीर साथ दे रहा लेकिन मन में ही नहीं आ रहा है तो कैसे जाएंगे।
और तीसरी शक्ति, शरीर भी साथ दे, मन भी साथ दे, आर्थिक शक्ति। पैसा नहीं होगा तो कैसे करेंगे? ये तीनों शक्तियां जब जुड़ती हैं तब हम किसी विशेष अनुष्ठान का आयोजन कर पाते हैं, हिस्सा बन पाते हैं। आप लोगों के लिए जो हम करवा रहे हैं इंडिविजुअल ये कार्य मिनिमम चैलेंज के साथ कहता हूं, मिनिमम 2 से 2.5 लाख में नहीं होगा, जो हम आपको मात्र 51 में देने जा रहे हैं। क्या? भागवत कथा आपके नाम के साथ संकल्पित करवा करके, भागवत कथा और पिंडदान दोनों एक साथ हम करवाएंगे आपके लिए। समय बहुत कम बचा है, सच कहते हैं। अब मत इंतज़ार करिएगा, कहीं आप सोच ना रहे हो कि थोड़ा दिन और रुक जाते हैं, थोड़ा दिन और रुकिए मत। 15 सितंबर को पूरी तरह से यह क्लोज हो जाएगा। चलिए अनुमति चाहेंगे, अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। ओम सर्वपितृदेवेभ्यो नमः। नमस्कार।